दोस्टो अगर आपके पास राइटिंग स्किल है और ब्लागिंग शुरू करने की प्लानिंग है तो ब्लागिंग सब्टर या ब्लागिंग प्रेटफार्म आपके लिए सबसे मौत्वपूर्ण ओमी का निभा सकता है वैसे WordPress इसके लिए सबसे पापलर प्रेटफार्म है लेकिन वेपर ऐसे कई ब्लॉगिंग प्रेटफार्म है जो WordPress से लाइट है और आपको सर्क आप्टिमाइजेशन यानी ESO के ब्यातर तूल भी मुवया करते हैं ऐसे में इन प्रेटफार्म की जानकारी आपकी मदद कर सकती है WordPress यह दुनिया का सब्ते लोगपुरिये ब्लॉगिंग प्रेटफार्म है ब्लॉगिंग और यूज करने में आसानी के चलते हैं इसको 30 पीसे दी वेपसाइट में यूज किया जाता है यह कई पापुलर आप्सन देता है जैसे फॉल्ड वो कस्टम लूप आप्सन वाली सेकड़ू थिम एकपर सपोर्ट और प्लॉप्ट प्लॉगिंग के जरिए इंटिग्रेट करड़ प्लॉप्ट को स्विकार करना इसका परस्नल मात्ताल लेने वालों को थाला भी दिए जाता है जो वर्डप्रेस से सभी विग्यापरों को हटा जीता है इसके अलावा प्रेटियर भी उपलबता है जो नॉन कमेसियर ब्लॉग के लिए उप्यूगता है टमलर मुबाइल फोन पर यूज़ करने में बिहाद सरण और फ्री माइक्रो ब्लॉगिंग के लिए लोकलिये टमलर में 421 मिलियन जोग है लेकिन इसके जरिए यूजर कमाई नहीं कर सकते क्योंकि उनका कंटेंट टमलर एको सिस्टम में ही रहता है यह चोटे चोटे यह चोटे कंटेंट वाले पोस्ट जैसे फोटो जो टेक के अलावा आप सोचल मीडिया प्लेटफार्म की तरह दूसरे ब्लॉग को फालो करने के साथ साथ पसंदी देया पोस्ट अपने ही ब्लॉग में दोबारा पब्लिक कर सकते है प्रोफेशनल ब्लॉग के लिए बनाया गया है यह प्लेटफार्म को कई तरह की फ्लक्सिविटी दिता है जैसे इमेल वेप राउजर या मोबाइल ने कंटेंट लेकर पब्लिक करना इसके अलावा कुछ का एफिलिस्ट प्लान गुगल एनालिटीस के साथ हासान इंटिग्रेट की थीम विल्लर के जरिये डिजाइन, कस्टमाइजिशन और उजूर को अपना कस्टम टेंपलेट या कस्टम सी यसे से थीम सरसोदन करने का विप्रिकल यह प्रेटफार्म पु प्लान च्यार ब्लॉक्त असीमिक इसक्ते हैं, जेकिल कई एडवांस फीचर वाला यह ब्लॉक्ट प्रेटफार्म है, लेकिन यूजर फ्रेंडली नहीं माला जाता, क्यूंकि इसमें केवल क्रेमिनिटी सपोर्ट और इस पर काम करने के लिए उरुभी प्रोग्राम का नॉ प्लॉक्त लेगवेज टेंपलेट को यूजर करेंगे तो, जेकिल कंटेंट और टेंपलेट को एक साथ मर्च कर देता है, जिससे आपकी विबसाइट क्रेट हो जाएगा